दोस्तों, अगर आप एक होम म्यूज़िक सिस्टम खरीदने का सोच रहे हैं तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। ये है Lumiford कंपनी का 2.1 hi-fi stereo Bluetooth subwoofer docking music system. इसकी खासियत यह है कि आप इसे एज अ portable speaker की तरह भी उपयोग कर सकते हैं और as a powerful home music system की तरह भी उपयोग कर सकते हैं। इसका प्राइसिंग है 4750 रुपीज़ और ये जो प्रोडक्ट है ये अमेज़ॉन पर अवेलेबल है। चलिए सबसे पहले मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। इस वीडियो को लाइक कीजिए और देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ गोगी और ये है Lumiford कंपनी का प्रोडक्ट। वैसे जो स्पेसिफिकेशंस है वो बॉक्स पर डिटेल्स में दिया हुआ है और ये जो प्रोडक्ट है किस प्रकार का लगता है उसके बारे में डिटेल्स आपको बॉक्स के ऊपर ही दिख जाएगा। और यहाँ पर टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस दिया हुआ है। इसमें ब्लूटूथ 4.2 technology का उपयोग किया गया है और 1500 mAh की नॉन रिमूवेबल बैटरी है। इसका जो टोटल आउटपुट है डॉक के साथ में ये है तकरीबन
26 watt।
बहुत ही पावरफुल है। वैसे इसका प्राइसिंग बहुत ही बढ़िया है, 4750। चलिए मैं जो बॉक्स है इसे मैं खोल देता हूँ और ये देखिए बॉक्स के अंदर आपको ये स्पीकर मिलेगा। इसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये लीजिए, इसे मैंने निकाल दिया है और अंदर है ये स्पीकर। ये जो स्पीकर है ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। यूनिक किस्म का प्रोडक्ट है। फिलहाल देखते हैं कि इसके अलावा बॉक्स में हमें क्या क्या मिलता है। तो ये देखिए इस प्रकार से पैकिंग की गई है और यहाँ पर यूज़र मैनुअल है, वारंटी कार्ड है और ये देखिए यहाँ पर पावर कॉर्ड दिया हुआ है और ये है ऑडियो पिन्स। अगर आप चाहें तो इस ब्लूटूथ स्पीकर को एज अ वायर्ड स्पीकर की तरह भी उपयोग कर सकते हैं। और ये है USB to micro USB data cable, जिसका उपयोग करके जो बिल्ट इन बैटरी है उसे आप चार्ज कर पाएंगे। ये देखिए इस प्रकार का दिखता है यह प्रोडक्ट। यहाँ पर वुडन फिनिशिंग दिया हुआ है और यहाँ पर फैब्रिक टाइप फिनिशिंग दिया हुआ है। Lumiford लोगो यहाँ पर लिखा हुआ है और यहाँ पे देखिए जिस प्रकार से जो कपड़े पर लगाया जाता है टैग उस प्रकार से यहाँ पर लगाया हुआ है, क्योंकि ये जो मटेरियल है एक तरह से फैब्रिक किस्म का है। बहुत ही अच्छा फील मिलता है आपको यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पर ऑक्सीन और डीसी इनका ऑप्शन दिया हुआ है। ये जो सब वूफर है इसमें बिल्ट इन बैटरी नहीं है, लेकिन आपको इसे कंटिन्यूस पावर देना पड़ेगा। और नीचे से ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। यहाँ पर रबर पैडिंग दिया हुआ है ताकि इसे अच्छा ग्रिप मिल जाए। वैसे ये बहुत ही पावरफुल है और आगे से ये इस प्रकार का दिखता है। अब मैं जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो बताता हूँ। ये देखिए इस प्रकार से आप ये जो भाग है इसे आप बाहर निकाल सकते हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये जो भाग है ये एक तरह से portable speaker की तरह आप उपयोग कर सकते हैं। इसे आप कहीं भी ले जा सकते हैं। और इसमें 3 वाट के 2 स्पीकर्स दिया हुआ है। टोटल आपको 6 वाट का आउटपुट मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए ऊपर कंट्रोल्स दिया हुआ है, जिसका उपयोग करके आप जो मीडिया है उसे कंट्रोल कर पाएंगे। एक तरह से पेंसिल बॉक्स की तरह दिखता है ये देखिए। और यहाँ पर लेदर टाइप फिनिशिंग दिया हुआ है। और ये जो भाग है ये बेसिकली ये देखिए यहाँ पर इसके साथ में डॉक होता है। तो ये जो भाग है ये सब वूफर है जो इस छोटा सा जो मॉड्यूल है, स्पीकर मॉड्यूल, इसके साथ में डॉक होता है। तो जब कभी आपको इसे डॉक करना है इस प्रकार से आपको इसके ऊपर रखना है और ये डॉक हो जाएगा। जब कभी आपको इसे निकालना है तो एक जो भाग है इसे प्रेस करेंगे तो इस प्रकार से ये बाहर आता है। यहाँ पर प्रेस करेंगे तो नहीं आता है, बल्कि सिर्फ एक ही तरफ पे यहाँ पर प्रेस करते हैं तो ये बाहर आएगा और इस प्रकार से आप इसे आसानी से निकाल पाएंगे। ये देखिए इस प्रकार का है ये docking system. तो चलिए मैं फ़िलहाल ये जो स्पीकर है इसे ऑन करता हूँ और आपको इसकी साउंड क्वालिटी के बारे में बताता हूँ। ये लीजिए, इसे मैंने ऑन कर दिया है और अब ये ब्लूटूथ पेयरिंग मोड में चले गया है। मैं इसे मेरे स्मार्टफोन के साथ में पेयर करता हूँ और फिर आपको इसकी क्वालिटी के बारे में बताता हूँ। चलिए मैं आपको कुछ गाना सुनाता हूँ। उसके पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर एक माइक्रो USB port दिया हुआ है और यहाँ पर एक जैक भी दिया हुआ है। इसमें जो बिल्ट इन बैटरी है उसे चार्ज करने के लिए। तो सबसे पहले जो गाना मैं सुनाऊंगा आपको इस पर सुनाऊंगा छोटे से मॉड्यूल में, और उसके बाद में ये जो मॉड्यूल है इसे मैं इसमें डालने वाला हूँ। और इसमें डालने के बाद जो साउंड इफेक्ट्स है वो बहुत ही ज़्यादा एनहेंस हो जाता है क्योंकि ये सब वूफर है और इस सब वूफर यूनिट जो है इसे मैंने पावर के साथ में कनेक्ट कर दिया है। इस सब वूफर को आपको पावर देना पड़ेगा, लेकिन ये जो मॉड्यूल है इसे आप आसानी से कहीं भी ले जा सकते हैं, wireless है। लेकिन ये जो सब वूफर है इसी मॉड्यूल के साथ में काम करने वाला है। अगर ये डैमेज हो जाता है या फिर गुम हो जाता है तो ये जो मॉड्यूल है सब वूफर ये काम करने वाला नहीं है, इसलिए ये जो भाग है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए मैं आपको गाना सुनाता हूँ, ध्यान से सुनिए। ये फ़िलहाल इस पर प्ले हो रहा है। अगर आप चाहें तो इसे भी टेबल पर रख सकते हैं इस प्रकार से। ये भी अच्छा ग्रिप मिल जाता है क्योंकि यहाँ पर नीचे रबर पैडिंग दिया हुआ है इसके ऊपर। अब ध्यान से सुनिए क्या होता है। तो दोस्तों ये एक ऑसम किस्म का प्रोडक्ट है। इसकी जो साउंड आउटपुट है एकदम ऑसम किस्म की है। खास करके आपको ये ऑप्शन मिल जाता है। ये जो भाग है इसे आप कहीं भी आसानी से ले जा सकते हैं। बहुत ही छोटा सा है, कॉम्पैक्ट है और इसमें 1500 mAh की नॉन रिमूवेबल बैटरी है। वैसे जो छोटा सा स्पीकर है इसका जो साउंड आउटपुट है एक लिमिटेड प्रकार का है, 3 वाट्स के दो स्पीकर्स इसमें दिया हुआ है। लेकिन जब आप इस मॉड्यूल को ये जो सब वूफर है इसमें इस प्रकार से कनेक्ट करेंगे तो जो साउंड आउटपुट है एकदम ऑसम किस्म का हो जाता है। आपको टोटल 26 what का आउटपुट मिलने वाला है और मैंने आपको साउंड सैंपल भी सुनाया हुआ है। और शायद आपने नोटिस किया होगा कि जो आउटपुट आपको इस छोटे से स्पीकर में मिलता है और जब मैं इसे इस प्रकार से यहाँ पर कनेक्ट करता हूँ तो जो टोटल साउंड है वो अलग ही प्रकार का आता है। दोस्तों, इसमें ब्लूटूथ 4.2 technology का उपयोग किया गया है और इसमें बिल्ट इन माइक्रोफोन भी है। अगर आपको कोई कॉल आता है तो आप इस पर रिसीव कर पाएंगे ऑटोमेटिकली। इस सब वूफर में डाउन फायरिंग पैसिव रेडिएटर्स दिया हुआ है जो कि आपको बहुत ही कमाल का बेस आउटपुट देता है। और दोस्तों, ये वॉइस इनपुट अमेजॉन एलेक्सा भी सपोर्ट करता है। अगर मैं इसे रेटिंग दूँ तो मैं इसे 4.5 आउट ऑफ 5 की रेटिंग दूंगा। बहुत ही कमाल का म्यूज़िक सिस्टम है, खास करके घर के उपयोग के लिए बहुत ही बढ़िया किस्म का है और बहुत ही लाउड है। 26 वाट का टोटल आउटपुट आपको मिलता है सब वूफर के साथ में। अब ये जो प्रोडक्ट है ये अमेजॉन पर अवेलेबल है, कीमत है 4750, जहाँ से आप इसे खरीद सकते हैं उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों, ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।